हेलो एवरीवन, आपके अपने चैनल SG Varieties में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
होली का त्यौहार हो, Gujiya की बात ना हो तो त्यौहार बहुत ही अधूरा लगता है। तो चलिए इस होली पे बनाते हैं बहुत ही स्वादिष्ट और आसान Gujiya. तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और पास में लगी हुई बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे मैं जब भी रेसिपीज़ को डालूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सकेगा। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
सबसे पहले हम Gujiya के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो हम एक पैन में डालेंगे दो चम्मच सूजी और उसको हल्का रोस्ट कर लेंगे। इसको बस हमें एक से दो मिनट के लिए भूनना है, इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, बस हल्की सी जैसे ही खुशबू आने लगे बस इसको निकाल लेना है। तो बस ये भून के तैयार हो गया है। अब हम खोए को भी डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। ये भूनने से जो Gujiya में हम स्टफिंग करते हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होती, क्योंकि खोया जो है ना वो अगर हम भूनेंगे नहीं तो जल्दी Gujiya ख़राब हो जाएगी। तो बस ये हमारा खोया भुन चुका है और हम इसको अब ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब जब तक खोया ठंडा हो रहा है तब तक हम अपना डो रेडी कर लेते हैं। यहाँ मैंने लिए एक कटोरी मैदा और उसमें हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। अब हम मैदे के साथ ऑयल को अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें ऑयल वैसे इतना डालना है कि हमारी जो मैदा है देखिए बाइंड होने लगी है, यानी लड्डू फॉर्म में बनने लगी है। बस हमें ऑयल इसी अकॉर्डिंग डालना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको पूड़ी की तरह इसका डो लगा लेना है। और ऊपर से हम थोड़ा सा ये ऑयल डाल के इसको अच्छे से सॉफ्ट बना लेंगे। इस तरह से देखिए हमारा जो डो है बनके रेडी हो गया है। अब इसको हम दस से पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। ये खोया भी हमारा जो है ठंडा हो चुका है। तो हमें ये याद रखना है कि हमें जो स्टफिंग अपनी तैयार करनी है खोया बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी रेडी करनी है। ये मैं यूज़ कर रही हूँ आधा कटोरी खांड। ये आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे, किराने की शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। इससे जो Gujiya का टेस्ट है डबल हो जाता है। अगर आप पिसी चीनी की जगह इसको यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये जो सूजी हमने भूनी थी उसमें से दो चम्मच हमने सूजी डाल दी और ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। ये मैंने डाला डेसिकेटेड कोकोनट, इसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था। इसको रोस्ट करने से हमारी जो Gujiya है वो काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होती है, तो इसको आप हल्का सा रोस्ट करके ही डालें। और मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच इलायची पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, डो भी हम अपना चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा सा सॉफ्ट डो रेडी हो गया है। इसको हल्के हाथों से थोड़ा सा गूंद लेंगे और अब Gujiya बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से हम लेते हुए एक रोल बना लेंगे। इस तरह से देखिए इस तरह से बिल्कुल अच्छा सा सॉफ्ट करते हुए और इसको दो पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे और इस तरह से फ्लैट कर लेंगे। तो अब हम इसको रोल करना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप कोई भी टेंशन ना लें कि हमें इसको गोल बेलना है, कैसे भी इसको बेल सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम तैयार कर लेंगे और बहुत हमें इसको पतला नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको रोल कर लिया। तो इस तरह से आप कोई भी एक कटोरी लेके, छोटी बड़ी आप कैसी भी ले सकते हैं, इस तरह से हम गोल गोल कट कर लेंगे। तो अब देखिए कितनी अच्छे गोल गोल हमारी रेडी हो गए हैं। और बस अब इसको हम हल्का सा पतला कर लेंगे, इसकी जो एजेस हैं, किनारे हैं, इसको हल्का सा पतला कर लेंगे। ये देखिए हमारी बनके रेडी हो गई है। तो बस अब Gujiya बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टफिंग को इस तरह से रख लेंगे सेंटर में और हल्का सा पानी लगा लेंगे जिससे Gujiya खुलेगी नहीं। और इस तरह से देखिए हम इस तरह से किनारे से प्रेस करते हुए पूरी Gujiya को अच्छे से सील कर देंगे और एक फॉक की हेल्प से हम इस पर डिज़ाइन बना देंगे। इससे Gujiya बिल्कुल अच्छे से सील भी हो जाएगी और इसमें बहुत अच्छी डिज़ाइन बनके भी रेडी हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं। और मैं आपको एक दूसरी डिज़ाइन दिखाती हूँ जो हमारी बहुत ही पुरानी ट्रेडिशनल डिज़ाइन है। इसको आप इस तरह से घुमाते हुए पूरी डिज़ाइन को बना के Gujiya को सील कर सकते हैं। ये देखिए, और सारी Gujiya जो हमें इसको ढक के रखनी है जिससे हमारी जो Gujiya है बिल्कुल भी ना सूखे। और ये देखिए अगर इस तरह का सांचा आपके पास हो तो इस पर भी आप इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। इसमें हम बीच में स्टफिंग रखेंगे और इस तरह से हम इसको पलट देंगे और अच्छे से इसको प्रेस करेंगे जिससे इस पर अच्छी सी डिज़ाइन आ जाए और जो भी एक्स्ट्रा है उसको हम निकाल देंगे एक्स्ट्रा पार्ट। इस तरह से देखिए, और बस इसके अंदर जो भी हमें एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा है उस तरह से हम इसको निकाल देंगे। आपको प्रेस अच्छे से करना है तभी ये अच्छे से डिज़ाइन निकल के आएगी। आप ये देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी डिज़ाइन बनके रेडी हो गई है। तो अब बस Gujiya को हम फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो Gujiya को फ्राई करते समय ये याद आपको रखना है कि हमें गैस की फ्लेम जो है लो से मीडियम रखनी है, हाई नहीं करनी, नहीं तो हमारी Gujiya अंदर तक नहीं सिक पाएंगी। तो ये देखिए इस तरह से हम अपनी Gujiya को सेक लेंगे। तो ये देखिए Gujiya हमारी सिक चुकी हैं। इस तरह से एक स्ट्रेनर पे निकाल के इसका एक्स्ट्रा ऑयल हम इसको निकाल देंगे और इसी तरह से दूसरा बैच भी हम रेडी कर लेंगे। बस ध्यान यही रखना है हमें लो से मीडियम फ्लेम पे ही इसको भूनना है, बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो हमारी Gujiya बन के रेडी हो गई हैं। तो फ्रेंड्स आप भी इस होली के त्यौहार पे Gujiya की रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और comment section में बताइएगा कि आपकी Gujiya कैसी बनी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए friends bye bye and take care.